दोस्तों, भारत सरकार सभी लोगों के लिए कई तरह के कार्ड जारी करती है। इन कार्डों का उपयोग विभिन्न सरकारी योजनाओं और सेवाओं का लाभ लेने के लिए किया जाता है। कुछ कार्ड तो सभी भारतीयों के लिए अनिवार्य है, जैसे कि Aadhar Card. सरकार समय समय पर नई योजनाएं लाती है और उनके लिए नए कार्ड जारी करती है। इन कार्डों के माध्यम से सरकार लोगों को विभिन्न तरह की सुविधाएं प्रदान करती है, जैसे कि स्वास्थ्य, बीमा, पेंशन, सब्सिडी आदि। वैसे तो सरकार योजनाओं और सेवाओं का लाभ लेने के लिए कई तरह के कार्ड बनवाती है, जिसके लिए सभी लोग पात्र नहीं होते हैं। मगर कुछ कार्ड और सेवाएं ऐसी हैं जिसका लाभ देश के सभी लोग ले सकते हैं। आज हम आपको ऐसे ही चार जरूरी सरकारी कार्ड के बारे में बताने जा रहे हैं, जिनके बारे में आपको जरूर जानना चाहिए। सबसे पहले आता है Aadhar Card. दोस्तों, Aadhar Card भारत सरकार द्वारा जारी किया गया एक बारह अंकों का यूनिक पहचान नंबर है, जो आपके बायोमेट्रिक डेटा से जुड़ा होता है। यह आपकी पहचान का सबसे ठोस प्रमाण माना जाता है। आज के समय में सरकार से संबंधित किसी काम के लिए Aadhar Card एक महत्वपूर्ण दस्तावेज है, जैसे बैंक खाता खोलना, मोबाइल कनेक्शन लेना, इनकम टैक्स रिटर्न भरना, सरकार के किसी भी योजना में आवेदन करना आदि सभी कामों के लिए Aadhar Card सबसे जरूरी दस्तावेज होता है। दूसरा है PAN Card. दोस्तों, PAN Card भारत में हर व्यक्ति के लिए एक अनिवार्य दस्तावेज बन चुका है। ये सिर्फ एक पहचान पत्र नहीं है, बल्कि यह आपके वित्तीय लेन देन और कर भुगतान से जुड़ी कई महत्वपूर्ण जानकारियों को एक साथ रखता है। PAN Card आयकर रिटर्न दाखिल करने के लिए अनिवार्य है। यह आयकर विभाग को आपकी आय के स्रोतों और कर देनदारियों के बारे में जानकारी प्रदान करता है। तीसरा है E Sanjivani card. E Sanjeevani card एक डिजिटल स्वास्थ्य सेवा है, जिसके जरिए आप घर बैठे डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। ये E Sanjivini Card भारत सरकार द्वारा शुरू की गई ई संजीवनी टेलीमेडिसिन सेवा का एक हिस्सा है। कोरोना महामारी के बाद से टेलीमेडिसिन काफ़ी लोकप्रिय हो गया है। E Sanjivini Card के जरिए आप आसानी से डॉक्टर से वीडियो कॉल के जरिए बात कर सकते हैं और अपनी बीमारी के बारे में जानकारी ले सकते हैं। चौथा है Abha Card. Abha Card यानी आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट के कई सारे लाभ हैं, जैसे कि ये कार्ड स्वास्थ्य रिकॉर्ड को डिजिटल रूप में सुरक्षित व व्यवस्थित रूप से स्टोर करता है और डॉक्टर को मरीज के पुराने रिकॉर्ड के आधार पर सही इलाज प्रदान करने में मदद करता है। आभा एक चौदह अंकों का यूनिक हेल्थ आईडी है, जो हर व्यक्ति के लिए एक डिजिटल स्वास्थ्य रिकॉर्ड के रूप में काम करता है। Abha Card होने से आप अपनी सभी स्वास्थ्य जानकारी को एक ही जगह पर सुरक्षित रख सकते हैं। आप अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स, दवाइयों की जानकारी और डॉक्टरों की अपॉइंटमेंट्स को आसानी से मैनेज कर सकते हैं। इसके अलावा आप देश के किसी भी कोने में किसी भी डॉक्टर से अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स शेयर कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे।